Hey everyone, welcome to Unacademy and I hope you are doing absolutely awesome. उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं हूं आपका दोस्त, आपका एजुकेटर aman sharma. आज आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर। डोनाल्ड ट्रंप और यूएस कांग्रेस ने टू ट्रिलियन डॉलर का Coronavirus रेस्क्यू बिल को पास कर दिया। इस बिल के अंदर खास बात यह है कि $1200 हर एक एडल्ट व्यक्ति को दिए जाएंगे और $500 का चेक हर एक यहां पर चाइल्ड को दिया जाएगा। क्या है यह Coronavirus रेस्क्यू बिल, जहां जो कि यूनाइटेड स्टेट्स से लेकर आया है, जिसके बारे में आप लोगों के साथ डिस्कशन में लूंगा। Do not forget to join me on Unacademy plus platform, जहां पर इंडिया के top educators आप लोगों की लेट्स क्रैक इट जर्नी में मदद करते हैं। एंड आप लोग इस रेफरल कोड का इस्तेमाल कर सकते हो when you are subscribing to the Unacademy plus platform. Guys, हुआ क्या है गाइस, सेनेट और व्हाइट हाउस एक एग्रीमेंट में पहुंच गए हैं जहां पर टू ट्रिलियन डॉलर का स्टिमुलस पैकेज दिया जाएगा यूएस इकोनॉमी को, जिससे मिलियंस ऑफ अमेरिकन्स की मदद की जा सके इस Coronavirus क्राइसिस के अंदर। यहां पर मैककॉनल, जो कि सेनेट मेजॉरिटी लीडर है, उन्होंने बोला है कि फाइनली हम लोग इस डील के ऊपर पहुंच गए। ये जो सिचुएशन है ये एक तरीके की वॉर टाइम लाइक सिचुएशन है, जहां पर जरूरत है देश के अंदर इन्वेस्ट करने की। ये पहले भी एक तरीके के बाय पार्टीशन एग्रीमेंट हो चुके हैं, चाहे वो वर्ल्ड वॉर के समय हो या पहले जो और एपिडेमिक आए हो, बट ये अभी तक का यूनाइटेड स्टेट्स का ही एज वेल एज पूरी दुनिया का सबसे बड़ा रेस्क्यू पैकेज है। बहुत सारे लोगों की नौकरियां चली गई हैं और यहां पर किसी की भी कोई भी गलती नहीं थी, because this is a natural cause. इसमें किसी की भी कोई भी गलती नहीं है। हमारे देश में भी बहुत सारे लोगों की नौकरियां जा रही हैं और उन लोगों को यह भी नहीं पता कि उनका फ्यूचर क्या होगा, कि आगे जाकर उनको नौकरियां मिलेंगी भी या नहीं मिलेंगी। और यहां पर वो अपना बिल्स भी पे नहीं कर पा रहे हैं। इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए यहां पर एक बेल आउट पैकेज यूएस की गवर्नमेंट यहां पर लेकर आई, जिससे जो पैसा है वो बिजनेसेस, कोऑपरेशन और डायरेक्टली जो आम अमेरिकन है उसकी जेब में पहुंच सके। इस बिल के चार इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हैं, वो चारों कंपोनेंट मैंने आपके लिए लिख दिए हैं। पहला है direct payment to the most Americans. यहां पर डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर का इस्तेमाल किया जाएगा कि डायरेक्टली पैसे अमेरिकन्स की जेबों में पहुंचाए जा सकें। यहां पर 350 बिलियन डॉलर का लोन दिया जाएगा for small businesses that may be forgiven if firm use them to keep workers on payroll. मतलब अगर कोई कंपनियां जो अपने वर्कर्स को वर्क फ्रॉम होम दे रही हैं या निकाल रही हैं, वो बोलेंगी कि कोई बात नहीं, आप लोग आगे आने वाले दिनों में काम मत करो या वर्क फ्रॉम होम करो, तो उनको पैसे देने के लिए यूनाइटेड स्टेट्स ने यहाँ पर स्मॉल बिजनेसेस की मदद करने की कोशिश की है।
इसके साथ साथ 500 बिलियन डॉलर जो हार्ड हिट इंडस्ट्रीज हैं, जो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज हैं जिनको सबसे ज़्यादा यहाँ पर सफ़र करने को मिला है, खासकर जो यहाँ पे मेट्रो सेक्टर है, जो रेल सेक्टर है, एयरप्लेन सेक्टर है या होटल सेक्टर है, वहाँ पर सबसे ज़्यादा क्राइसिस हुआ है। इसके साथ साथ 50 बिलियन डॉलर स्पेसिफिकली एयरलाइंस को दिए गए हैं, बिकॉज एयरवेज पूरी तरीके से ब्लॉक कर दिए गए हैं। और कम से कम 75 बिलियन डॉलर यहाँ पर हॉस्पिटल्स को भी इस पर्टिकुलर बेल आउट के अंदर दिए गए हैं। ये एक अर्जेंट रिस्पॉन्स है जो कि इस पेंडेमिक के सिचुएशन में यूनाइटेड स्टेट्स की गवर्नमेंट ने लेने का फैसला किया है, बिकॉज ये नहीं पता कि ये जो हिस्टोरिक एक हमारे सामने एक ब्लैक स्वान इवेंट आया है वो कितने दिनों तक चलेगा, और इस वजह से चाहे वर्ल्ड इकोनॉमी हो या यूएस इकोनॉमी हो, सब ही रिसेशन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। One of the last issue was 500 billion dollar जो कि यहां पर लोन की सब्सिडीज के लिए भी दिया जा सकता है बिगर इंडस्ट्रीज को, ओके, और हॉस्पिटल्स की भी इससे बहुत ज़्यादा मदद की जाएगी। मतलब एक्स्ट्रा पैसे किसके लिए, जिससे लोन्स को सब्सिडाइज किया जा सके। तो एक बड़ा इकोनॉमिक रेस्क्यू पैकेज है और इसके अंदर गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि $1200 हर एक एडल्ट को और $500 हर एक चाइल्ड को यहाँ पर डायरेक्टली दिए जाएंगे। मतलब आम आदमी की जेबों में डायरेक्टली यहाँ पर पैसे ट्रांसफर करने की बात यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स ने की है। अभी भी ऑल दो सेनेट और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स को पास करना पड़ेगा before sending it to the President Donald Trump for his signature, और जल्द ही ये भी पास हो जाएगा। डील यहां पर अपने आप में बड़ी डील है, बिजनेसेस ऑर्डिनरी अमेरिकन्स को मदद करेगी as well as health facilities, और जो सेक्टर्स यहां पर डूब रहे हैं इस बड़े इकोनॉमिक क्राइसिस, इस बड़े पेंडेमिक क्राइसिस की वजह से, उनको भी उभारने में ये मदद करेगी। यहां पर बात हो रही है कि यूएस 130 बिलियन डॉलर और यहां पर इन्वेस्ट करने की बात कर रहा है एक मार्शल प्लान फॉर हॉस्पिटल्स के अंदर, ओके, और यहां पर फिर से रीडेवलप किए जाएंगे हेल्थ केयर सेक्टर्स, और उम्मीद है कि अमेरिका इतना बड़ा देश होने के साथ साथ और देशों की भी उतनी ज़्यादा मदद करने की कोशिश करेगा। ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट थी। नीचे लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। So love and peace from my side. Thank you for having me here guys and have a great day ahead. Bye bye, take care.